हेलो अस्सलाम वालेकुम students hope you are doing well. उम्मीद है कि आप लोग ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। तो चलिए आज जो है हम चैप्टर नंबर थ्री की बात करते हैं और चैप्टर नंबर थ्री में जो हम सॉल्व करेंगे, ठीक है, आ, वो है problem set A. ठीक है, अब हम इसका problem three point one A solve करेंगे और ये हमारे पास प्रॉब्लम है और इसकी ईच एंड एवरी ट्रांजैक्शन को हम रीड आउट करेंगे, देन इसकी journal entry को पास करेंगे। ठीक है, लेकिन जैसे कि ये इसमें ग्लेन एंड गेमिस की ये जो है वो इंस्ट्रक्शन गिवन है, लेकिन हम टाइम को सेव करने के लिए सबसे पहले इंस्ट्रक्शंस को पढ़ेंगे और जो है इस इंस्ट्रक्शन को पढ़ के कि वो हमसे क्या रिक्वायर कर रहा है, देन हम वन बाय वन ट्रांजैक्शन को पढ़ेंगे एंड जो है इसकी journal entries को पास करेंगे। तो बेसिकली इन अकाउंट्स को यूज़ करते हुए आपने जर्नल एंट्री पास करनी। Prepare journal ledger entry to record transactions like the appropriate account title in the following chart of accounts. ठीक है, तो आपने बेसिकली इसमें journal entries को प्रिपेयर करना है और इसके लिए फॉलोइंग अकाउंटिंग टाइटल्स हैं जिनको आप यूज़ करेंगे। Number one is cash, number two is land, account receivable, office supplies है, ऑफिस फर्नीचर है, कंप्यूटर सिस्टम है, लैंड है, ऑफिस बिल्डिंग है, नोट्स पेबल है, अकाउंट्स पेबल है, कैपिटल स्टॉक है। ठीक है, तो हमने इन जो है अकाउंट्स को यूज़ करना है और इन अकाउंट्स को यूज़ करते हुए हमने journal entries को पास करना है। ठीक है, तो चलिए हम जो है यहाँ पे अपना जो journal entries है उसके लिए हम फॉर्मेट रेडी कर लेते हैं। तो फॉर्मेट के लिए भी मेरे पास नहीं है, स्केल नहीं है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे पेन पेंसिल से ही जो है वो लाइंस ड्रॉ कर रही हूँ और इसका जो फॉर्मेट है वो ड्रॉ कर रही हूँ। और अब इसका जो फॉर्मेट है वो हमारे पास कुछ इस तरह से नज़र आएगा आपको। जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पे हम सबसे पहले डेट डालेंगे, देन जनरल जर्नल लिखेंगे, डेबिट लिखेंगे और यहाँ पे साइड पे हम क्रेडिट लिखेंगे। तो ये हमारे पास जो है वो फॉर्मेट तैयार हो गया है। हमने कॉलम्स को ड्रॉ किया और इसमें लेजर फॉलियो का कॉलम हमने नहीं डालना क्योंकि दिस इज़ अमेरिकन अप्रोच, और जब हम ब्रिटिश अप्रोच के अकॉर्डिंग करते हैं देन हम यहाँ पे एल एफ लेजर फॉलियो का कॉलम डालते हैं, लेकिन जब हम अमेरिकन अप्रोच को यूज़ करते हैं तो इसमें सिर्फ हमारे पास यही कॉलम होते हैं, लेजर फॉलियो का कॉलम हम लोग नहीं डालते हैं। अब ऊपर हमने सबसे ऊपर जो है वो कंपनी का जो नेम है वो यूज़ करना है और This is important section. तो कंपनी का नाम है ग्लैम्स ग्रिम्स, ग्लैन ग्रिम्स, ठीक है। फिर इसकी हम जनरल जर्नल बना रहे हैं, सेकंड नंबर पे वो हम लिख देंगे एंड थर्ड नंबर पे जिस डेट को बना रहे हैं वो डेट मेंशन कर देंगे और वो डेट है हमारे पास फेब्रुअरी और इसका मंथ ईयर नहीं है तो हम ट्रिपल एक्स मेंशन कर देंगे। तो दिस इज़ इम्पॉर्टेंट पार्ट के सबसे पहले आपने ये तीन चीज़ें लिखनी है, कंपनी का नेम, जनरल जर्नल एंड जिस डेट को प्रिपेयर की जा रही है वो डेट, और फिर आपने ये फॉर्मेट बनाना है, ठीक है। और इस फॉर्मेट को बनाने के बाद जो है आप वन बाय वन ट्रांजैक्शन को पढ़ेंगे एंड ट्रांजैक्शन को पढ़ने के बाद जो है वो इसका solution प्रोवाइड करेंगे। तो चलें देख लेते हैं, हमारे पास ट्रांजैक्शन कुछ इस तरह से है। Galen Grimm is a founder and president of Heartland Construction, a real estate development venture. The business transaction were during February while the company was being organized as listed below. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि गैलन ग्रिम जो एक रियल एस्टेट डेवलपमेंट का मालिक है, तो इसकी ये डिफरेंट ट्रांजैक्शंस हैं और इन ट्रांजैक्शन को वन बाय वन पढ़ें और इसकी जो है journal entries को रिकॉर्ड करें। तो हमारे पास आ जाते हैं February first. Grimm and several other investor dollar five lakh cash in business in exchange for twenty five thousand shares of capital stock. तो this is the first entry जिसमें ग्लैमन ग्रिम्स एंड दूसरे इन्वेस्टर ने पाँच लाख इन्वेस्ट किया है और बिजनेस में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड शेयर्स ख़रीद लिए हैं और एज अ कैपिटल स्टॉक ये इन्वेस्टमेंट की है। तो जब भी एक ऑनर बिज़नेस के अंदर इन्वेस्ट करता है, ठीक है, तो इन्वेस्टमेंट के लिए हम कुछ इस तरह से एंट्री पास करते हैं। वो बिज़नेस के अंदर कैश लेके आ सकता है, लैंड लेके आ सकता है, बिल्डिंग लेके आ सकता है, ठीक है, कुछ भी लेके आएगा, जो भी एसेट वो लेके आएगा वो एसेट डेबिट हो जाएंगे और कैपिटल स्टॉक को क्रेडिट कर देंगे। तो हम एंट्री यहाँ पे पास कर देंगे कैश डेबिट और कैपिटल स्टॉक क्रेडिट, और अमाउंट है यहाँ पे हमारे पास फाइव लाख की, तो हम डेबिट साइड पे फाइव लाख मेंशन कर देंगे और क्रेडिट साइड पे फाइव लाख मेंशन कर देंगे। इसके बाद हम नरेशन लिखेंगे। तो नरेशन हमारे पास आ जाती है owners invest capital into the business, ठीक है। तो आपने कोशिश ये करनी है कि आपका जो नरेशन है वो यहाँ तक स्टॉप हो जाए, इसके आगे नहीं जाना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे कैश जो है मैंने इस साइड पे लिखा है which is debit और थोड़ी सी जगह छोड़ के मैंने कैपिटल स्टॉक लिखा है which is credit. तो इस एंट्री से ही हमें देख के ही पता चल जाएगा कि कैश डेबिट है और कैपिटल स्टॉक जो है वो क्रेडिट है, इसकी डिस्टेंस से ही पता चल जाएगा, ठीक है। तो लाजमी तौर पे आपने जो है इस एंट्री को इस तरह से फुलफ़िल करना है।
इसमें जो है नरेशन आप लिखेंगे, नरेशन को ब्रैकेट में पुट कर देंगे एंड then line लगा देंगे और हम आपकी जो एक एंट्री है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो अगर आप ऐसे कोई भी बिज़नेस के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, वर्ड इन्वेस्टेड आ जाता है, तो आपने हमेशा यही journal entry पास करनी है। वो तमाम एसेट्स को आपने जो है वो डेबिट कर देना है, कैपिटल स्टॉक को क्रेडिट कर देना है और आपने डेट जो है वो मस्ट डालनी है। अब हम बात करते हैं अगली एंट्री की, which is February ten. The companies purchase office facilities for three lakh of which ten thousand was applicable to land and two lakh for the building. The cash payment. अब यहाँ पे हमारे ये कह रहा है कि कंपनी ने एक ऑफिस फैसिलिटीज़ जो थ्री लाख की परचेज़ की हैं, जिसमें से जो वन लाख है वो लैंड का है एंड टू लाख जो है वो बिल्डिंग का है। The cash payment of sixty thousand was made and notes payable was created for the balance of the purchase price. ठीक है, तो अब यहाँ पे कह रहा है कि जो हमने तीन लाख की परचेज़ की है, ये इसमें से हमने सिक्सटी थाउजेंड जो है वो कैश पेमेंट कर दी है और जो बाकी की अमाउंट है उसके बदले में हमने नोट पेबल को साइन कर दिया है और नोट्स पेबल हमारी लाइबिलिटी ट्रीट होगी। ठीक है, अब हम इसकी journal entry पास करेंगे तो हमारे पास जो है जो भी हम एसेट ख़रीद रहे हैं, ठीक है, उन एसेट्स को हम डेबिट कर देंगे। ठीक है, तो हमारे पास वो एसेट मौजूद है, एक लैंड है और दूसरा बिल्डिंग है। तो लैंड जो है वो हमारे पास डेबिट हो जाएगी वन लाख से और हमारे पास जो बिल्डिंग है वो भी डेबिट हो जाएगी टू लाख से। ठीक है, और इसके बदले में हम कैश पे कर रहे हैं। ठीक है, तो कैश भी हमारा एसेट है और जो है कैश में जब कमी होती है तो वो क्रेडिट हो जाएगा, तो कैश जो है वो हमारे पास सिक्सटी थाउजेंड से क्रेडिट आ जाएगा। अब हमने करना ये है कि ये जो हमारे पास टोटल बाकी की जो रिमेनिंग अमाउंट है हमारी वो लाइबिलिटी है, उसके बदले में हमने नोट साइन किया था, तो इसलिए यहाँ पे हम नोट्स पेएबल जो है वो लाइबिलिटी क्रिएट कर देंगे। ठीक है, इसकी कैलकुलेशन कुछ इस तरह से होगी। थ्री लाख है टोटल, इसमें से सिक्सटी थाउजेंड कैश पे कर दिया है, बाकी हमारे पास आ जाएगा टू लाख फोर्टी थाउजेंड और ये टू लाख फोर्टी थाउजेंड की हमारे पास जो है वो लाइबिलिटी क्रिएट हो गई। ठीक है, नोट्स पेबल। अब हमने इसकी नरेशन पुट कर देनी है और नरेशन हमारे पास आएगी। नरेशन है purchase office, sorry purchase land and building, bracket close कर देंगे और इस एंट्री को कंप्लीट कर देंगे और यहाँ पे लाइन लगा देंगे। ठीक है, तो ये एंट्री बेसिकली आपने इसके आगे नहीं जाना। ठीक है, आपने टोटल यहाँ पे ही अपनी नरेशन को यहाँ तक जो है वो फुलफ़िल करना होता है। अगर आपकी यहाँ तक नहीं आ रही तो आप नीचे मेंशन करके then bracket लगा सकते हो। ठीक है, तो इसके बाद जो है आगे चलते हैं और जो अगली हमारे पास ट्रांजैक्शन है वो फरवरी सिक्सटीन को है। Computer equipment was purchase from PC World for dollar twelve thousand cash. इसका मतलब है कि फरवरी सोलह को कंप्यूटर इक्विपमेंट ख़रीदे हैं पीसी वर्ल्ड से और इसके बदले में कैश पे कर दिया है। अब हमारे पास यहाँ पे दो अकाउंट है, वन is computer system जो हमारे पास आ रहा है, ठीक है, कंप्यूटर्स इक्विपमेंट जो हमारे पास आ रहा है, और दूसरा अकाउंट है कैश जो कि जा रहा है, ठीक है, कमी हो रही है। तो एक एसेट में इजाफा हो रहा है, दूसरे एसेट में कमी हो रही है। तो अब जो है इसकी हम journal entry पास करेंगे और journal entry पास करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा जो चीज़ हमारे पास एज एन एसेट आ रही है, ठीक है, वो डेबिट हो जाएगी। तो यहाँ पे आ जाएगा कंप्यूटर्स इक्विपमेंट डेबिट। मक्खी भी आ रही है इस कैमरे में अब तो, उफ। यहाँ पे डेट मेंशन कर देंगे और computers equipment debit and cash credit twelve thousand से, ठीक है, क्योंकि एसेट हमने परचेज़ किया है तो एसेट जब आ रहा है तो डेबिट और एक एसेट जो जा रहा है वो क्रेडिट। तो हम यहाँ पे नरेशन पुट कर देंगे परचेज कंप्यूटर्स इक्विपमेंट और ब्रैकेट क्लोज करके लाइन लगा देंगे। तो ये हमारे पास journal entry हो जाएगी। जब भी हमने किसी एसेट को परचेज़ करना है कैश पे तो उस एसेट का नाम डेबिट हो जाएगा और कैश जो है वो क्रेडिट हो जाएगी। तो हमने ऑफिस इक्विपमेंट को डेबिट कर दिया, कैश क्रेडिट कर दिया। तो कोई भी आप एसेट ख़रीदेंगे वो एसेट को डेबिट कर देंगे, उसके बदले में कैश पे करेंगे तो आप कैश क्रेडिट कर देंगे। अब हम आगे चलते हैं, अगली हमारे पास journal entry है फरवरी एटीन को। And office furnishing was purchase from Highway Furnishing at a cost of nine thousand. Office furniture जो है वो परचेज़ किया है और इसकी जो प्राइस है वो नाइन थाउजेंड है। इसमें कहते हैं one thousand cash payment was made at the time of purchase और एक हज़ार रुपया हमने जो है वो पे कर दिया। नाइन थाउजेंड की टोटल थी, वन थाउजेंड जो है कैश पे कर दिया। And an agreement was made to remaining balance in equal installment March due first March first and April first. Highway Furnishing did not require the Heartland signed a notes payable. ठीक है, तो अब यहाँ पे कह रहे हैं कि नाइन थाउजेंड का हमारे पास फर्नीचर था, वन थाउजेंड का कैश पे कर दिया है और बाकी जो रिमेनिंग एट थाउजेंड है उसकी दो इक्वल इंस्टॉलमेंट कर दी है। ठीक है, तो एट में से वन माइनस किया बाकी एट रह जाता है, नाइन में से वन माइनस किया बाकी एट रह जाता है और बाकी दो जो है इक्वल इंस्टॉलमेंट हमने कर दी और इसके बदले में हमने कोई भी नोट पेबल साइन नहीं किया है। तो जब हमारे पास लाइबिलिटी क्रिएट होगी और नोट्स पेबल साइन नहीं किया तो उसकी जगह पे हम अकाउंट्स पेएबल जो है वो मेंशन कर देंगे। ठीक है, तो अब हम एंट्री को पास करते हैं। हमारे पास journal entry क्या होगी, हमारे पास journal entry आ जाती है डेट सबसे पहले हम डालेंगे और ये डेट है हमारे पास फरवरी एटीन जो हमने फर्नीचर ख़रीदा है। ऑफिस फर्नीचर डेबिट हो जाएगा नाइन थाउजेंड से, इसके बदले में कैश पे किया है, कैश आपका वन थाउजेंड आ जाएगा और बाकी जो है वो आपकी लाइबिलिटी हो जाएगी विच इज़ एट थाउजेंड। ये कैसे आया, नाइन थाउजेंड में से वन थाउजेंड माइनस कर दिया तो एट थाउजेंड आ गया और इसको हम अकाउंट्स पेएबल लिख देंगे क्योंकि हमने इसके बदले में नोट नहीं साइन किया है। जब हमने नोट नहीं साइन करना होता तो हम इसके लिए अकाउंट्स पेएबल लिखते हैं। अब हम नरेशन पास कर देंगे तो नरेशन में हम लिख देंगे परचेज ऑफिस फर्नीचर और यहाँ पे जो है हम ब्रैकेट को क्लोज़ करके लाइन लगा देंगे तो ये हमारे पास एक एंट्री कंप्लीट हो जाती है। तो ये एंट्री तब होगी जब हम एक एसेट को ख़रीदते हैं और उसके बदले में कैश पे करते हैं, उधार कर देते हैं। अब अगली एंट्री की तरफ आते हैं फरवरी ट्वेंटी थ्री को, सॉरी फरवरी ट्वेंटी टू को। Office supplies were purchase from Office World for dollar three hundred cash. अब हमने ऑफिस सप्लाईज़ को ख़रीदा है और इसके बदले में कैश पे कर दिया है। तो this is very simple entry के आपने एसेट ख़रीदा है और इसके बदले में कैश पे किया है, ठीक है। तो ऑफिस इक्विप सप्लाईज हमारे पास आ रही हैं और इसके बदले में कैश हमारे पास जो है वो जा रहा है, ठीक है। तो हमारे पास ये दो एसेट्स हैं, एक एसेट में इंक्रीज़ हो रहा है और दूसरे एसेट में डिक्रीज़ हो रहा है। तो इसकी journal entry पास कर देंगे, वेरी सिंपल कि जब भी हम किसी एसेट को कैश पे परचेज़ करते हैं तो वो एसेट हमारा डेबिट हो जाता है और कैश क्रेडिट हो जाता है। फरवरी ट्वेंटी टू लिख देंगे, ऑफिस सप्लाईज़ हमारा एसेट है जो कि हम ख़रीद रहे हैं और कैश इसके बदले में पे कर रहे हैं तो कैश क्रेडिट हो जाएगा और हम यहाँ पे थ्री हंड्रेड से एंट्री पास कर देंगे, ठीक है। नरेशन में पुट कर देंगे परचेज ऑफिस सप्लाईज। ये एंट्री हमारे पास कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। तो जब भी हम किसी एसेट को ख़रीदेंगे और इसके बदले में कैश पे करेंगे तो वो एसेट डेबिट हो जाएगा और कैश जो है वो क्रेडिट हो जाएगा। ये हमारे पास ही नरेशन हो गई। अब हम अगली एंट्री की तरफ मूव करते हैं। February twenty three, Heartland discover that it has paid to pay too much for computers purchase on February sixteen. अब जी फरवरी सिक्सटीन को बारह हज़ार का जो परचेज़ किया था वो हमने ज़्यादा अमाउंट पे कर दी है। The unit should have cost three dollar three hundred and fifty nine but Heartland was charge three hundred and ninety five. P C Ward promise to refund the difference within seven days. अब यहाँ पे उसने कहा है कि जो हार्टलैंड है उसने ये डिस्कवर किया कि जो हमने फरवरी सोलह को परचेज़ किया था उसमें हमने ज़्यादा पे कर दिया है। एक्चुअली कॉस्ट थी उसकी थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी नाइन, हमने पे किया है थ्री हंड्रेड एंड नाइन्टी फाइव। इसका मतलब है छत्तीस सौ रुपये जो है वो हमने ज़्यादा पे कर किए हैं। अब इसने कहा है।
ये छत्तीस रुपीज़ आपको जो है वो रिफ़ंड कर देगा, ठीक है, और ये रिफ़ंड करेगा अगले सेवन डेज़ में, ठीक है। तो इस एंट्री को करने के लिए जब भी हमारे पास कोई गलत एंट्री हो जाती है, हम ज़्यादा पे कर देते हैं तो हम रिवर्स कर देते हैं। जो एंट्री हमारे पास हुई थी फेबररी सिक्सटीन को, ठीक है, ऑफिस इक्विपमेंट डेबिट और कैश क्रेडिट, ठीक है, इसको हम रिवर्स कर देंगे। ये अमाउंट ज़्यादा पे कर दी है और इसको हमने सही करने के लिए इसी एंट्री को हमने रिवर्स कर देना है, यानी कैश ऊपर चला जाएगा और ऑफिस इक्विपमेंट नीचे आ जाएगा। लेकिन इसमें ट्विस्ट ये हुआ है कि बेसिकली हमें कैश अभी नहीं मिल रहा, वो उधार हो गया है कि हमें सात दिन के बाद मिलेगा। तो एंट्री में कंप्यूटर सिस्टम क्रेडिट हो जाएगा, सॉरी कंप्यूटर इक्विपमेंट जो है वो हमारा क्रेडिट हो जाएगा जो कि छत्तीस डॉलर है, लेकिन डेबिट यहाँ पे कैश नहीं होगा, यहाँ पे हमें फ्यूचर सेवन डेज़ बाद हमें पैसे मिलेंगे। तो इसलिए हम यहाँ पे अकाउंट रिसीवेबल एक अकाउंट है जो हम रिकॉर्ड कर देंगे, ठीक है। तो जब भी हमें पेमेंट जो है वो कुछ दिनों के बाद रिसीव होनी होती है तो उसके लिए हम अकाउंट रिसीवेबल का वर्ड इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो अकाउंट रिसीवेबल जो है वो हमारा डेबिट हो जाएगा। होना तो ये चाहिए था कि अगर अभी वो कैश हमें मिल रहा है तो एंट्री ने रिवर्स हो जाना था, ऑफिस इक्विपमेंट डेबिट हो जाता और कैश क्रेडिट हो जाती, लेकिन अब हुआ ये है कि वो कैश अभी नहीं मिल रहा, हमें फ्यूचर में मिलेगा, that's why हमने अकाउंट रिसीवेबल ऊपर मेंशन कर दिया। अब इसके नीचे हम नरेश नरेशन लिख देंगे। नरेशन में हम लिख देंगे refund dues from PC ward, ठीक है, और हमने जो है इसके नीचे लाइन लगा देनी है और ये एंट्री कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। और अकाउंट रिसीवेबल जो है हमारा डेबिट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि सेवन डेज़ के बाद पेमेंट रिसीव होगी और अभी रिसीव नहीं होंगे, सेवन डेज़ के बाद होंगे, इसलिए हम एंट्री को कर देंगे। अब हम आगे चलते हैं, फेब्रुअरी ट्वेंटी सेवन को कहता है कि hey Mill Highway Furniture for the first installment due on accounts payable for the office furniture purchase on February eighteen. इसका मतलब ये है कि ये जो आपका जो अठारह डेट को हमने परचेज़ किया था ऑफिस फर्नीचर, ठीक है, उसकी दो इंस्टॉलमेंट थी, फोर फोर थाउजेंड की, एक मार्च फर्स्ट को ड्यू होनी थी और एक अप्रैल फर्स्ट को ड्यू होनी थी, ठीक है। लेकिन अब वो हमारा जो अकाउंट्स पेबल है उसने हमें ट्वेंटी सेवन फरवरी की डेट में जो है पेमेंट कर दी है, ठीक है। तो वो इस पेमेंट की जो एंट्री है वो हम रिकॉर्ड करेंगे अकाउंट्स पेएबल डेबिट और कैश क्रेडिट। तो जब भी हमने अपनी लाइबिलिटी को पे करना होता है, डेट लाजमी हमने डालनी है, फेब्रुअरी ट्वेंटी सेवन है और ऊपर वाली जो डेट थी वो फेब्रुअरी ट्वेंटी थ्री की थी जो मैंने नहीं लिखी है, लेकिन अब आपने उसको भी लिख लेना। और अकाउंट्स पेबल डेबिट और कैश क्रेडिट, जब भी आपने अपनी लाइबिलिटी को पे करना होता है, ठीक है, तो हमेशा आप एंट्री पास करते हैं अकाउंट्स पेबल डेबिट और कैश क्रेडिट। नरेशन लिख देंगे made made payment on an अकाउंट्स पेएबल, ठीक है। अब आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि मेरे, मैंने, मेरे पास पूरी नहीं हुई है तो हमने, आ, मैंने आगे लिख ली है, इसके आगे नहीं मेंशन करना, डेबिट क्रेडिट के आगे नहीं मेंशन करना। अब हम अगली एंट्री की तरफ जाते हैं, February 28, receive dollar six hundred from P C World in settlement of account receivable created on February 23। ये जो फरवरी 23 को अकाउंट रिसीवेबल क्रिएट किया था, अब उस बंदे से हमें सेवन डेज़ आफ्टर पैसे रिसीव हो गए हैं। तो जब हमारे पास पैसे रिसीव हो जाते हैं, ठीक है, तो इसके लिए हम एंट्री पास करते हैं। पहले डेट डालेंगे, तो इस अकाउंट रिसीवेबल को अब हम क्रेडिट कर देंगे, वो तो एंट्री पास हो जाएगी कैश डेबिट और अकाउंट्स रिसीवेबल क्रेडिट, और हमारे पास जो है ये छत्तीस डॉलर आ जाएगा। यहाँ पे छत्तीस डॉलर मेंशन कर देंगे। You don't need to write dollar, but यहाँ पे मैंने लिख दिया है तो आप मत लिखिएगा, मुझसे ये मिस्टेक ली, ये डॉलर का साइन आ गया। तो जब भी हमने किसी पैसे को पे करना है तो हमारे पास ये एंट्री होगी, accounts payable debit to cash credit. लेकिन जब हमें किसी बंदे से पैसे रिसीव करने हैं, ठीक है, तो हमारे पास सबसे पहले अकाउंट रिसीवेबल डेबिट में क्रिएट होगा, ठीक है, और इसके बाद जब उस बंदे से हमने रिसीव कर लेना है तो हमारे पास कैश डेबिट हो जाएगा और अकाउंट रिसीवेबल क्रेडिट हो जाएगा, ठीक है। तो नरेशन में हम लिख देंगे collected cash refunded by PC World. अब यहाँ पे हम इस नरेशन को ख़त्म करके कर देंगे। अब ये हमारे पास इंस्ट्रक्शन वन थी, इसकी जो भी गिवन थी journal entries पास करनी थी वो हमने पास कर ली हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं इसकी बी इंस्ट्रक्शन की तरफ। बी में हमें कहता है Indicate the effect of each transaction on the company's assets, liability and owner's equity from the month of February. Uh, organize organize your analysis in tabular form for the February first transaction. तो हमारे पास ये ट्रांजैक्शन है, एसेट है और इसके नीचे मेंशन है हमारे पास प्लस में फाइव लाख कैश और लाइबिलिटी है ज़ीरो और ऑनर्स इक्विटी में भी अमाउंट मेंशन है फाइव लाख और कैपिटल स्टॉक। बेसिकली ये जो पहली ट्रांजैक्शन है, ठीक है, उस पहली ट्रांजैक्शन को उसने हमें करके मेंशन किया है कि इस तरह से आपने इफ़ेक्ट को रिकॉर्ड करना है एंड then जो है वन बाय वन आपने एंट्रीज़ को पढ़ना है और इस तरह से अगर वो एसेट साइड पे आ रही है तो उसको एसेट में रिकॉर्ड कर देना है, ठीक है, उतनी अमाउंट लिख देंगे। अगर वो इंक्रीज़ हो रहा है तो प्लस का साइन लगा देंगे, अगर वो एसेट डिक्रीज़ हो रहा है तो हम माइनस का साइन लगा लेंगे। अगर वो लाइबिलिटी में नहीं अमाउंट है ज़ीरो पुट करेंगे और अगर ऑनर्स इक्विटी में वो अमाउंट आ रही है तो साथ में हम अमाउंट पुट कर देंगे, ऐड का साइन लगा देंगे और अकाउंट टाइटल लिख देंगे जो भी उस एंट्री में मेंशन होगा। अब हमने फॉर्मेट ड्रॉ कर लिया एज it is जो हमारे पास मेंशन था।
बुक में, ठीक है। Assets, liabilities and owners equity. Basically हम पहले इसको पढ़ के वन बाय वन फिर हम इसका इफ़ेक्ट रिकॉर्ड कर सकते हैं। दूसरा तरीकाकार ये कर सकते हैं कि बेसिकली हमने जो एंट्रीज पास की हैं उसमें देखेंगे क्या चीज़ डेबिट हो रही है, क्या चीज़ क्रेडिट हो रही है, एंड then फिर वहाँ यहाँ पे उसको रिकॉर्ड करेंगे assets, liability and owners equity में। तो हम पहली जो एंट्री है उसको पढ़ लेते हैं। पहली एंट्री है हमारे पास जो है, या तो आप उसको पढ़ के रिकॉर्ड कर लो या एंट्रीज़ को पढ़ के रिकॉर्ड कर लो, इट्स योर चॉइस। तो हम बेसिकली यहाँ पे आसान तरीकाकार यही देखते हैं कि हम एंट्रीज़ को पढ़ते हैं और रिकॉर्ड करते हैं। तो कैश डेबिट हो रहा है फाइव लाख से, ठीक है, कैश हमारा एसेट है, तो और जब भी एसेट इंक्रीज़ होता है वो डेबिट होता है, तो हमने यहाँ पे डेट मेंशन कर देनी है फरवरी फर्स्ट, और यहाँ पे फाइव लाख अमाउंट लिखेंगे, कैश लिख देंगे और ऐड का साइन लगा देंगे क्योंकि हमारे पास ये इंक्रीज़ हो रहा है। इसके बाद कैपिटल स्टॉक क्रेडिट हो रहा है, कैपिटल स्टॉक हमारा ऑनर्स इक्विटी होता है, ठीक है, तो ऑनर्स इक्विटी जब इंक्रीज़ होती है तब हम इसको क्रेडिट साइड पे रिकॉर्ड करते हैं। तो बेसिकली हमने प्लस का साइन लगा देना है, फाइव लाख लिख देना है और साथ में कैपिटल स्टॉक लिख देना है, क्योंकि जो इंक्रीज़ है उसके लिए हम प्लस का साइन लगा देंगे, जो डिक्रीज़ होगा उसके लिए माइनस का साइन लगा देंगे। अब सेकेंड एंट्री की तरफ आते हैं, लैंड है, बिल्डिंग है, ठीक है, कैश है और नो, नोट्स पेएबल है। तो लैंड एंड बिल्डिंग हमारा एसेट है, कैश भी एसेट है, तो हम यहाँ पे एसेट साइड पे इसको कैटेगराइज करने के लिए सबसे पहले ये लाइन लगा देंगे, ठीक है। लाइन लगाने के बाद अब हम डेट मेंशन करेंगे जो कि है हमारे पास फरवरी टेन। इसमें हम हम लिख देंगे कि लैंड हमारे पास टेन थाउजेंड की एसेट है, रिकॉर्ड हो रहा है, एडिशन हो रहा है, तो इसलिए हम प्लस का साइन लगाएंगे। दूसरी में हमारे पास ये बिल्डिंग ट्वेंटी टू लाख की बिल्डिंग लिखेंगे, ये भी डेबिट हो रही है, तो एसेट जब इंक्रीज़ होता है तब डेबिट होता है। अब कैश हमारे पास सिक्सटी थाउजेंड से क्रेडिट हो रहा है, कैश हमारा एसेट है और एसेट में जब कमी होती है तब वो क्रेडिट साइड पर रिकॉर्ड किया जाता है। तो हमने जो है इसको कैश यहाँ पे लिख देना है, एसेट में माइनस का साइन लगा देना है और सिक्सटी थाउजेंड मेंशन कर देना है। अगेन आपने याद रखना है जो इंक्रीज़ हो रहा है वो ऐड और जो डिक्रीज़ हो रहा है वो माइनस। अब नोट्स पेबल हमारे पास लाइबिलिटी है which is two lakh forty thousand, ठीक है, तो जिसके साथ भी पेबल का वर्ड आता है वो लाइबिलिटी होगा, तो हमने लाइबिलिटी के नीचे आ जाना है। लाइबिलिटी हमारी इंक्रीज़ हो रही है, दैट्स वाई वो क्रेडिट साइड पे रिकॉर्ड है, तो हमने ऐड का साइन लगा देना है, two lakh forty thousand amount mention कर देनी है और ए डैश पी लगा देना है। तो हमारे पास बेसिकली ये एब्रीवेशन है अकाउंट्स पेबल की, ठीक है, आप ए स्लैश पी भी यूज़ कर सकते हो, इसको हम अकाउंट्स पेबल कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास जो पूरी एंट्रीज़ हैं, हमने इस पूरी एंट्री को रिकॉर्ड कर दिया, कैटेगराइज कर दिया, एसेट है या लाइबिलिटी है, इंक्रीज़ है या डिक्रीज़ है। लाइन लगा दी। अब अगली एंट्री की तरफ बात करते हैं। कंप्यूटर्स इक्विपमेंट डेबिट हो रहा है, कैश क्रेडिट हो रहा है। कंप्यूटर्स इक्विपमेंट हमारा एसेट है, इस एसेट में इजाफा हो रहा है, तो हम यहाँ पे जो है डेट डालेंगे, ठीक है। डेट हमारे पास आ जाएगी फेब्रुअरी सिक्सटीन और यहाँ पे एसेट में इजाफा हो रहा है, ऐड का साइन लगा देंगे, ट्वेल्व थाउजेंड मेंशन कर देंगे और कंप्यूटर सिस्टम आ जाएगा। इसके बाद हमारी जो सेकंड है कैश है, कैश भी हमारा एसेट हो रहा है, लेकिन एसेट है, लेकिन कैश अब यहाँ पे क्रेडिट साइड पे रिकॉर्ड हो रहा है। तो जब भी एसेट डिक्रीज़ होता है तो वो क्रेडिट साइड पे रिकॉर्ड होता है। तो हमने माइनस का साइन लगा के ट्वेल्व थाउजेंड लिखा और यहाँ पे कैश मेंशन कर दिया। तो हमने बेसिकली इसमें जो है एसेट साइड पे दोनों एसेट थे, एक एसेट डिक्रीज़ हो रहा है, दूसरा एसेट इंक्रीज़ हो रहा है, हमने उसको रिकॉर्ड कर दिया, ठीक है। ऑफिस कंप्यूटर सिस्टम है, इंक्रीज़ हो रहा है, ऐड का साइन, कैश डिक्रीज़ हो गया, माइनस का साइन। अब हम अगली एंट्री की तरफ आते हैं। Office furniture debit, cash credit and accounts payable credit है। अब इसकी हमने इफेक्ट करना है। ऑफिस फर्नीचर हमारा एसेट है, एसेट कैश भी हमारा एसेट है और अकाउंट्स पेबल हमारी लाइबिलिटी है, ठीक है। तो अब हमने इसको कैटेगराइज करना है कि ये कहाँ कहाँ पे रिकॉर्ड होगा। तो ऑफिस फर्नीचर क्योंकि डेबिट हो रहा है, एसेट जब इंक्रीज़ होता है तो डेबिट साइड पे रिकॉर्ड होता है, लाइन लगा देनी है, डेट मेंशन करेंगे फेब्रवरी एटीन। तो यहाँ पे सॉरी अमाउंट थी नाइन थाउजेंड, तो मैंने एटीन लिखना स्टार्ट किया। तो नाइन थाउजेंड लिख के आपने ऑफिस फर्नीचर लिख देना है, क्योंकि एसेट इंक्रीज़ हो रहा है, that's why वो डेबिट साइड पे रिकॉर्ड है। तो प्लस का साइन लगा के नाइन थाउजेंड और ऑफिस इक्विपमेंट लिख दिया। आगे हमारे पास था कैश, कैश क्रेडिट हो रहा था और एसेट जब डिक्रीज़ होता है तब क्रेडिट साइड पे कैश क्रेडिट हो रहा है, जब एसेट डिक्रीज़ होता है तब ही उसको क्रेडिट साइड पे रिकॉर्ड करते हैं, that's why हमने माइनस करके वन थाउजेंड और कैश लगा दिया। आगे हमारे पास थी लाइबिलिटी। लाइबिलिटी भी जब इंक्रीज़ होती है तो तब वो क्रेडिट साइड पे रिकॉर्ड होती है, तो हमने लाइबिलिटी में प्लस एट थाउजेंड और ब्रैकेट ए स्लैश बी लगा के नीचे लाइन लगा दी है, हमारे पास एंट्री कंप्लीट हो जाती है। अगली एंट्री की तरफ आते हैं, office supplies debit and cash credit three hundred से, ठीक है। तो ऑफिस सप्लाईज हमारे पास एसेट है, एक एसेट में इजाफा हो रहा है और कैश भी हमारे पास एसेट है और एक एसेट में कमी हो रही है, ठीक है। तो हम अगेन इन दोनों को डेट डालेंगे फेब्रुअरी ट्वेंटी टू और इन दोनों को जो है हम डालेंगे, एसेट हेडिंग में डालेंगे एक एसेट जिसमें इजाफा हो रहा है प्लस लगा के थ्री हंड्रेड ब्रैकेट में ऑफिस सप्लाईज लिख देंगे और एक एसेट में कमी हो रही है और इस पर थ्री हंड्रेड डाल के कैश लिख के नीचे लाइन लगा देंगे तो ये एंट्री कंप्लीट हो जाएगी। अब हम अगली एंट्री की तरफ आते हैं। अगली एंट्री थी हमारे पास अकाउंट रिसीवेबल डेबिट और ऑफिस कंप्यूटर इक्विपमेंट क्रेडिट, ठीक है, छत्तीस सौ। अब ये दोनों हमारे एसेट हैं, एक अकाउंट रिसीवेबल भी एसेट है और कंप्यूटर इक्विपमेंट भी एसेट है। एक एसेट में इजाफा हो रहा है और दूसरे एसेट में कमी हो रही है, ठीक है। तो बेसिकली अब हम इसको एसेट साइड पे ही रिकॉर्ड करेंगे। हम यहाँ पे डेट मेंशन करेंगे फरवरी ट्वेंटी थ्री और जिस एसेट में इजाफा हो रहा है प्लस करके थर्टी सिक्स और अकाउंट्स रिसीवेबल जो है वो हम लिख देंगे। आपको याद है कि जब भी एसेट डेबिट साइड पर रिकॉर्ड किया जाता है तो it means के इंक्रीज़ हो रहा है और जब क्रेडिट साइड पर रिकॉर्ड किया जाता है एसेट तो it means के डिक्रीज़ हो रहा है। तो छत्तीस माइनस लगा के कंप्यूटर सिस्टम में लाइन मेंशन करके हमने एंट्री कंप्लीट कर दी। अगली हम एंट्री की तरफ आते हैं। हम अकाउंट्स फरवरी ट्वेंटी सेवन का अकाउंट्स पेबल डेबिट और कैश क्रेडिट हो रहा है। अकाउंट्स पेबल हमारी लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी जब डिक्रीज़ होती है तो वो डेबिट साइड पे रिकॉर्ड होती है और एसेट जब डिक्रीज़ होता है तो वो क्रेडिट साइड पे रिकॉर्ड होता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे जो है वो डेट पास करेंगे फरवरी ट्वेंटी सेवन, क्योंकि एसेट डिक्रीज़ हो रहा है तो माइनस का साइन लगा के फोर थाउजेंड और कैश लिख देंगे। आगे हमारी जो लाइबिलिटी है वो भी डिक्रीज़ हो रही है तो फोर थाउजेंड माइनस का साइन लगा के अकाउंट्स पेएबल जो है वो हम मेंशन कर देंगे, ठीक है। अब ये लाइन मैंने नीचे लगा ली ताकि इन मज़ीद एक दो एंट्रीज रहती हैं वो हम कर लें। अगली एंट्री देखते हैं। अगली एंट्री हमारे पास है cash debit and account receivable credit. ये दोनों हमारे पास एसेट है, एक एसेट में इजाफा हो रहा है और क्योंकि कैश डेबिट है और एक एसेट में कमी हो रही है क्योंकि वो क्रेडिट साइड पे रिकॉर्ड है, ठीक है। तो लाइन लगाई और इसके नीचे हमने डेट लग डाली which is February twenty eight और इसमें कैश जो है वो इंक्रीज़ हो रहा है तो हम यहाँ पे प्लस का साइन लगा के थर्टी सिक्स और यहाँ पे साथ में कैश मेंशन कर देंगे और अकाउंट रिसीवेबल जो है वो हमारा एसेट है और एसेट जब डिक्रीज़ होता है तो वो क्रेडिट साइड पे रिकॉर्ड होता है तो हमने माइनस का साइन लगा के थर्टी सिक्स और अकाउंट्स रिसीवेबल जो है वो मेंशन कर दिया। तो ये बेसिकली हमने नीचे लाइन लगा दी। This is the whole solution of the question जिसमें जो है हमने इस वाली ऑप्शन में इफ़ेक्ट्स को बेसिकली रिकॉर्ड किया है कि वो एसेट है, लाइबिलिटी है या ऑनर्स इक्विटी है, वो इंक्रीज़ हो रहा है या डिक्रीज़ हो रहा है, ठीक है। अगर वो इंक्रीज़ है तो प्लस का साइन लगा के अकाउंट टाइटल लिखो, अमाउंट लिखो, प्लस का साइन लगाओ और साथ में डेट मेंशन कर दो। अगर वो ही एसेट डिक्रीज़ हो रहा है तो उस एसेट का नाम लिखो, अमाउंट लिखो और माइनस का साइन लगा दो। तो बेसिकली हमने जो है यहाँ पे कैटेगराइज करना है कि आइदर इन एंट्रीज़ को पढ़ के कि कौन सा जो है एंट्री में अकाउंट एसेट है, लाइबिलिटी है एंड ऑनर्स इक्विटी है। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो काइंडली इसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। और जो है उम्मीद है कि आपको इसकी समझ आ गई होगी। अगर आपको समझ नहीं आई है तो कमेंट सेक्शन में जो है वो आप अपना कमेंट मेंशन कर सकते हैं जिस चीज़ की समझ नहीं आई है। तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। Okay, take care, bye bye, अल्लाह हाफिज़।